Students, अभी तक हमने इकोसिस्टम के चैप्टर में बात की है फूड चेन फूड वेब की, कंपोनेंट ऑफ इकोसिस्टम की, बायोटिक एबायोटिक कंपोनेंट, इसके बाद ट्रॉफिक लेवल्स की जो कि डिफरेंट डिफरेंट इकोसिस्टम में डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल होते हैं। स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इकोलॉजिकल पैरामीटर्स की या पारिस्थितिक पिरामिड्स की। तो हमने ये देखा है कि इकोसिस्टम में फूड चेन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल होते हैं या अलग-अलग तरह के पोषी स्तर होते हैं। उन पोषी स्तर में प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, कंज्यूमर में primary, secondary and tertiary consumer पाए जाते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम ये देखें कि इनके नंबर्स या इनके बायोमास या इनकी एनर्जी, इनमें भी एक तरह का रिलेशनशिप होता है। अगर हम इन रिलेशनशिप को एक डायग्रामेटिकली या रेखा चित्र के द्वारा प्रदर्शित करते हैं तो इसको हम पारिस्थितिक पिरामिड या इकोलॉजिकल पिरामिड्स कहते हैं। सबसे पहले चार्ल्स एल्टन ने इसकी कंसेप्ट दी थी, इसीलिए इसको एल्टोनियन पिरामिड्स भी कहते हैं। तो अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें तो हम कह सकते हैं किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला के विभिन्न पोषी स्तरों की संख्या, जीवभार तथा संचित ऊर्जा का रेखाचित्रीय निरूपण पारिस्थितिक पिरामिड कहलाता है। अगर हम इसको इंग्लिश में देखेंगे तो हम कह सकते हैं In an ecosystem, the graphical representation of numbers, biomass, energy of different trophic level is called ecological pyramids. Student, अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ इकोलॉजिकल पिरामिड्स की। Mainly three types of ecological pyramids पाए जाते हैं। नंबर वन जीव संख्या का पिरामिड, नंबर टू जीव भार का पिरामिड एंड नंबर थ्री संचित ऊर्जा का पिरामिड, या इसको हम कह सकते हैं pyramid of numbers, pyramid of biomass and pyramid of energy. तो डायग्रामेटिकली भी इसको हम देख सकते हैं किस तरीके से किस टाइप का पिरामिड्स कैसा बनता है, जीव संख्या का पिरामिड्स कैसे होगा, बायोमास का पिरामिड्स कैसे होगा और एनर्जी का पिरामिड्स कैसे होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे Pyramid of Numbers या जीव संख्या के पिरामिड की। ऐसा पिरामिड जिसके द्वारा किसी पारिस्थितिक तंत्र के उत्पादकों एवं विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं की संख्या के संबंधों के बारे में पता चलता है, जीव संख्या का पिरामिड कहलाता है। अगर हम इसको डायग्रामेटिकली देखें तो इसका पिरामिड अपराइट या सीधा बनता है, क्योंकि इसमें पाए जाने वाले उत्पादकों की संख्या उपभोक्ताओं की संख्या से अधिक होती है। फिर अगर हम प्राइमरी कंज्यूमर की बात करेंगे तो उनकी संख्या इनसे कम होगी, सेकेंडरी कंज्यूमर की संख्या उनसे कम होगी और टर्शरी कंज्यूमर की संख्या और कम होती जाएगी। इस तरीके से एक अपराइट पिरामिड का फॉर्मेशन होता है। Students, यहाँ ये बात समझने वाली है कि यदि हम किसी फॉरेस्ट इकोसिस्टम के जीव संख्या का पिरामिड बनाएं तो हमें Inverted pyramid या उल्टा पिरामिड प्राप्त होगा, जो कि इस डायग्राम की तरह दिखाई देता है, क्योंकि इसमें ट्रीज़ की संख्या कम होती है जिन पर आश्रित उपभोक्ताओं का आकार तो छोटा होता है परंतु संख्या अधिक होती है। प्रत्येक पोषी स्तर पर संख्या अधिक होती चली जाती है, परिणाम स्वरूप उल्टा पिरामिड प्राप्त होता है।
Students, जीव संख्या के पिरामिड के बाद अब हम देखेंगे Pyramid of Biomass या जैव भार का पिरामिड। ऐसा पिरामिड जिसके द्वारा किसी पारिस्थितिक तंत्र के उत्पादकों एवं विभिन्न स्तरों के उपभोक्ताओं के जीवभार के संबंध में बोध होता है, जीवभार का पिरामिड कहलाता है। अगर हम इसको डायग्रामेटिकली देखें तो हमारे सामने दो तरह के पिरामिड दिखाई दे रहे हैं, एक स्ट्रेट और एक इन्वर्टेड। मीन्स जैव भार का पिरामिड सीधा और उल्टा दोनों तरह का बनता है। ये डिपेंड है टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम में। अगर हम टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की बात करें तो इसमें प्रोड्यूसर में ग्रीन प्लांट्स आते हैं। ग्रीन प्लांट्स की संख्या कम है लेकिन इनका आकार बड़ा है, इसलिए यहाँ पर जैव भार का जो पिरामिड है वो आधार से चौड़ा होगा। उसके ऊपर अगर हम जाएंगे तो प्राइमरी कंज्यूमर होंगे, उनकी संख्या ज़्यादा होगी लेकिन उनका आकार कम होगा। तो जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाएंगे पिरामिड ऊपर से साइज़ में कम होता चला जाएगा, तो एक स्ट्रेट पिरामिड मिलता है। लेकिन अगर यही चीज़ हम देखेंगे एक्वाटिक इकोसिस्टम में तो हमको इन्वर्ट दिखाई देगी, मीन्स उल्टी दिखाई देगी कि वहाँ पे पाए जाने वाले प्रोड्यूसर डायटम्स, प्लैंकटन्स जो कि प्रोड्यूसर में आते हैं, इनकी संख्या बहुत अधिक होगी लेकिन इनका आकार छोटा होता है।
इसके ऊपर अगर हम कार्निवोरस में जाएंगे, कंज्यूमर में जाएंगे, तो उनकी संख्या कम होगी लेकिन उनका आकार बड़ा होगा, मतलब जैव भार ज़्यादा होता जाएगा। टॉप कार्निवोर में जाएंगे तो फिर और कम एनिमल्स होंगे लेकिन उनका जैव भार और अधिक होगा। तो स्ट्रेट में जैव भार अधिक से कम की ओर जाता है और इन्वर्ट में कम से अधिक की ओर जाता है। Students, हम समझने के लिए कह सकते हैं कि जैसे जैसे जीवों का आकार बढ़ता है उनका जैवभार बढ़ता है और जैसे जैसे जीवों का आकार छोटा होता है उनका जीवभार कम होता है। मीन्स जीव या कोई भी प्रोड्यूसर या कंज्यूमर साइज़ में जितने बड़े होंगे जैवभार भी ज़्यादा होगा और साइज़ में जितने छोटे होंगे जैवभार उनका कम होगा। Students, let's see the pyramid of energy. अब हम ऊर्जा का पिरामिड देखेंगे। जो पिरामिड किसी पारिस्थितिक तंत्र के विभिन्न पोषण स्तर के जीवों द्वारा संचित की गई ऊर्जा के परिमाण का बोध कराता है उसे ऊर्जा का पिरामिड कहते हैं। जैसा कि हम डायग्राम में देख रहे हैं, ऊर्जा का पिरामिड हमेशा स्ट्रेट या सीधा बनता है क्योंकि इसमें पाए जाने वाले प्रोड्यूसर में सबसे अधिक मात्रा में ऊर्जा स्टोर होती है, कंज्यूमर में उससे कम मात्रा में स्टोर होगी और सेकेंडरी कंज्यूमर में उससे कम एंड टर्शरी क्रम में उससे कम। जैसे जैसे हम प्रोड्यूसर से कंज्यूमर की तरफ जाते हैं ऊर्जा कम होती चली जाती है क्योंकि कंज्यूमर्स या उपभोक्ता अधिक से अधिक अपनी ऊर्जा को श्वसन में या रेस्पिरेशन में यूज़ करते हैं और कम से कम ऊर्जा को अपने शरीर में ग्रहण करते हैं। तो इसी तरीके से जैसे हम प्रोड्यूसर से कंज्यूमर की ओर जाते जाएंगे ऊर्जा कम होती जाएगी, फलस्वरूप एक सीधा पिरामिड का फॉर्मेशन होता है।